Welcome to Study Watch. Study Watch में आपका स्वागत है। Mijbil the otter part two, ठीक है, ये सेकेंड पार्ट है इस चैप्टर का और इस चैप्टर में ये जो तीसरा पार्ट है उसको हम एक्सप्लेन करेंगे। पहले दो पार्ट्स को और बिफोर you read और जो उसका इंट्रोडक्शन था उसको एक्सप्लेन कर दिया गया है। उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पर जाकर के आप देख सकते हैं। आपको बताते चलें कि ये चैप्टर एन सी ई आर टी के क्लास टेंथ की इंग्लिश की बुक First Flight का ये चैप्टर नंबर एट है, जिसका नाम है Mijbil the otter. ठीक, तो देखते हैं इसमें क्या है। The days passed peacefully at Basra. Basra में दिन शांतिपूर्वक गुजर गए। But I dreaded the prospect of transporting Midge to England. लेकिन मुझे मिज को यानी मिजबिल को इंग्लैंड ले जाने में डर लग रहा था। ठीक है, इस सोच से कि मिजबिल को मुझे इंग्लैंड ले जाना है, इस बात से मुझे भय हो रहा था, मुझे डर लग रहा था। देखिए यहाँ पर ड्रेडेड the prospect का मतलब क्या है, was in great fear of something, किसी चीज़ के लिए बहुत डर था। That would happen in the future, जो भविष्य में होगा, उस बात को लेकर ये बहुत चिंतित था। एंड और टू कैमसफरना, ठीक, वहाँ से इंग्लैंड, इंग्लैंड से कैमसफरना ले जाने में उसे डर लग रहा था। The British airline to London would not fly animals. British flight, British airline जो लंदन जाने को थी, उसने एनिमल को ले जाने से मना कर दिया, यानी वो जानवरों को नहीं ले जाती। सो, इसलिए I booked a flight to Paris, इसलिए मैंने पेरिस के लिए फ्लाइट बुक की ऑन अनदर एयरलाइन, दूसरी एयरलाइन से, and from there to London, और फिर वहाँ से मैंने लंदन की फ्लाइट बुक की। The airline insisted that, उस एयरलाइंस ने आग्रह किया कि, इंसिस्ट का मतलब क्या है, आग्रह, ठीक, उसने आग्रह किया कि क्या आग्रह किया, Midge should be packed into a box, कि मिज को एक बॉक्स में पैक होना चाहिए, not more than eighteen inches square, जो आठ इंच वर्ग से ज़्यादा न हो। To be carried on the floor, ताकि उसे फ्लोर पर ले जाया जा सके, एट my feet, मेरे पाँव के ऊंचाई तक, मेरे पाँव के पास उसे फ्लोर पर रखते हुए ले जाया जा सके। I had a box made, मैंने एक बक्सा बनवाया। एंड और एन आवर बिफोर, एक घंटे पहले we started, हमने चलना शुरू कर दिया। I put Midge into the box, मैंने मिज को बॉक्स में डाला, सो that ताकि he would become accustomed to it, ताकि वो इसका आदी हो जाए। ठीक है, अकस्टम का मतलब क्या है, आदि, जिसे हम कहते हैं हैबिचुअल होना।
एंड और left for a hurried meal, और मैं खाना खाने के लिए चला गया, यानी जल्दी से खाना खाने के लिए मैं वहाँ से चला गया। ठीक, फिर क्या होता है देखते हैं। When I return, जब मैं वापस आया, there was an appalling spectacle, वहाँ अजीब ही सीन था। ठीक है, अपॉलिंग स्पेक्टिकल का मतलब क्या है, यहाँ पर दी है शॉकिंग सीन, एक शॉकिंग दृश्य वहाँ पर था। There was complete silence from the box, box में बिल्कुल शांति थी। But from its air holes and chinks, लेकिन इसके हवा वाले बने छेदों से और इसके चिंक्स से जो इसमें दरारें थीं, अराउंड the lid, उस ढक्कन के पास, blood had trickled and dried, खून निकला था और सूख गया था। I whipped off the lock, मैंने ताला हटाया। विप्ड ऑफ का मतलब क्या है, यहाँ पर देखिए क्विकली टूक ऑफ, यानी हटा लिया। ठीक, हम इसे कहेंगे हटाया। ठीक, मैंने जल्दी से ताला हटा लिया। एंड और टोर ओपन the lid, और उस ढक्कन को फाड़ते हुए मैंने खोला। एंड मिज, और वो Midge, exhausted and blood spattered, वो थका हुआ और खून से लथपथ। Whimpered and caught at my leg, वो चिचियाता हुआ मेरे पाँव के पास आ गया। विम्पर्ड का मतलब क्या है, हम इसे कह सकते हैं कि वो चींची कर रहा था और रिरिया रहा था, दबी आवाज़ में दर्द से बोल रहा था। He had torn the lining of the box to shreds, उसने जो बॉल की लाइनिंग थी उसको उसने कुतर करके उसके टुकड़े कर दिए थे। When I remove the last of it, जब मैंने आखिरी तार हटाया, सो that ताकि there were no cutting edges left, कि ताकि कोई भी कट लगने वाला किनारा ना बचे। It was just ten minutes until the time of the flight, सिर्फ दस ही मिनट बचे थे जब फ्लाइट का समय हुआ था, उड़ान का समय सिर्फ दस ही मिनट बचा था जब मैं ये सारी चीज़ें कर रहा था। एंड और the airport was five mile distant, और जो एयरपोर्ट था वो पाँच मील की दूरी पर था। I put the miserable Midge back into the box, मैंने उस बेचारे मिज को फिर से बॉक्स में डाल दिया। Holding down the lid with my hand, अपने हाथ से उसके ढक्कन को पकड़े हुए, उसके ढक्कन को अपने हाथ से पकड़े हुए मैंने मिस को उस बॉक्स में डाल दिया। ठीक, चलिए आगे देखते हैं।
I sat in the back of the car, मैं कार के पीछे बैठ गया। With the box beside me, box को अपने बगल में रखकर। As the driver tore through the streets of Basra like a ricocheting bullet, जैसा कि वो ड्राइवर बसरा की गलियों को, बसरा की सड़कों को गोली की तरह चीरता हुआ निकल गया। ठीक है, रिकोटिंग बुलेट का मतलब क्या है? A bullet which changes direction after hitting a surface. वो बुलेट, वो गोली जब सरफेस पे टकराती है और अपनी दिशा बदल देती है, उसी को हम कहते हैं रिकोटिंग बुलेट। तो इतनी तेजी से वो ड्राइवर बसरा की सड़कों पर निकला एयरपोर्ट के लिए। The aircraft was waiting to take off, वो एयरक्राफ्ट जो थी वो उड़ने के इंतज़ार में थी। I was rushed through to it by infuriated officials, मैं उन गुस्साए कर्मचारियों से होता हुआ मैं उस फ्लाइट की तरफ निकल गया। ठीक है, इन्फ्यूरिएटेड ऑफिशियल्स का मतलब क्या है? जो उस फ्लाइट में काम करने वाले लोग थे, एयरपोर्ट के लोग थे, वो बहुत गुस्साए थे कि मैं बहुत देरी से आ रहा था। लकीली, भाग्यवश, the seat booked for me, वो जो सीट मेरे लिए बुक हुई थी, was at the extreme front, वो बिल्कुल सामने की किनारे वाली सीट थी। I covered the floor around my feet, मैंने उस फ्लोर को जो मेरे पाँव के पास था, विथ न्यूज़पेपर, इससे मैंने उसे ढक दिया। ठीक है, I covered the floor, मैंने उस फ्लोर को ढक दिया, अराउंड my feet जो मेरे पाँव के पास थी, विथ न्यूज़पेपर्स, न्यूज़पेपर से। Rang for the air hostess, और मैंने एयर होस्टेस को बुलाने के लिए घंटी बजाई। एंड और gave her a parcel of fish, और मैंने उसे मछली का एक पार्सल दिया। फॉर मिस, जो मिस का था, to keep in a cool place, कि वो इसे ठंडी जगह पर रख दे। I took her into my confidence, मैंने उसे विश्वास में लिया। About the events of the last half hour, जो पिछले आधे घंटे में जो घटना हुई थी उस घटना को देखते हुए मैंने उसे कॉन्फिडेंस में लिया, मैंने उसे विश्वास में लिया। किसे? उस एयर होस्टेस को। यहाँ पर उसकी meaning took her into my confidence का मतलब दिया हुआ है। Here shared with her my experiences और सीक्रेट्स, उससे अपने रहस्य और अपने अनुभव साझा किए। I have retained the most profound admiration for that air hostess, मुझे उस एयर होस्टेस के लिए बहुत ही गहरा सम्मान मेरे मन में है। ठीक, यहाँ पर प्रोफाउंड एडमिरेशन का मतलब बहुत ही गहरा आदर, बहुत ही गहरा सम्मान। रिटेन का मतलब हम कह सकते हैं गिफ्ट। ठीक, उसके लिए बहुत ही सम्मान मेरे मन में आ रहा था। She was very queen of her kind, वो अपने आप में बहुत महान थी, वो अपने आप में बहुत अच्छी थी।
She suggested that, उसने सलाह दी कि I might prefer to have my pet on my knee, क्या मैं अपने पेट को अपने घुटनों के पास रखना पसंद करूंगा। एंड और I could have kissed her hand in the depth of my gratitude, और मैं अपनी कृतज्ञता की गहराई में मैं उसका हाथ ही चूम लेता। यानी उसने इतनी अच्छी बात कही, मुझे इतना अच्छा लगा कि मैं उसके हाथों को ही चूम लेता अपनी कृतज्ञता को दिखाने के लिए। ठीक, ग्रेटिट्यूड का मतलब क्या होता है? कृतज्ञता। बट लेकिन not knowing otters, लेकिन मैं ऑटर्स से अपरिचित था, मैं ऑटर्स को नहीं जानता था। I was quite unprepared for what followed, और इसके लिए मेरी तैयारी नहीं थी कि जो होने वाला है। ठीक, मैं ऑटर को अच्छे से नहीं जानता था और क्या होने वाला है इसके बारे में मुझे कुछ भी पता नहीं था, मैं बिल्कुल तैयार नहीं था। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। Midge was out of the box in a flash, एक झटके में मिज बॉक्स से बाहर आ गया। इन अ फ्लैश का मतलब क्या है? बहुत जल्दी, झटके में। He disappeared at high speed down the aircraft, वो एयरक्राफ्ट में, वो जहाज में वो बहुत ही तेजी से गायब हो गया। There was squawks and shrieks, और वहां पर चिल्लाहट मच गई, वहां पर चिल्लपो मच गया। एंड और a woman stood up on her seat, एक औरत अपनी सीट पर खड़ी हुई, स्क्रीमिंग आउट, चिल्लाते हुए, चिल्लाते हुए खड़ी हुई। अ रैट, अ रैट, वो कहती है एक चूहा, चूहा। I caught sight of Midge's tail, मेरी नज़र पड़ी मिज के पूंछ पर, डिसअपियरिंग बीनीथ the legs, जो गायब हो रही थी, उस जिसकी झलक मुझे मिली उसके पाँव के नीचे। किसके? Of a portly white turban Indian, एक भारतीय जिसने सफ़ेद पगड़ी पहन रखी थी, मोटे ताजे आदमी के पाँव के पास मुझे उसकी पूंछ नजर आई। डाइविंग फॉर it, मैंने इसे पकड़ने के लिए डाइव की, गोता लगाया। I missed, मैं चूक गया। बट लेकिन found my face covered in curry, लेकिन करी से मेरा चेहरा ढक गया, यानी मेरे चेहरे पर जो करी थी खाने वाली, जो सब्जी के साथ होती है या फिर दूसरे खाने वाले पदार्थों के साथ, वो मेरे चेहरे पर लग गया, यानी मैं किसी की प्लेट पर मेरा चेहरा गिर गया। परहैप्स शायद, said the air hostess with the most charming smile, बहुत ही चार्मिंग, बहुत ही सुंदर मुस्कुराहट के साथ उस एयर होस्टेस ने कहा। क्या कहा?
It would be better if you resume your seat, अगर आप अपनी सीट पर बैठ जाएं तो ये बेहतर होगा। एंड और I will find the animal and bring it to you, मैं इस जानवर को ढूंढती हूँ और मैं आपके पास लाती हूँ। I return to my seat, मैं अपनी सीट पर वापस चला गया। I was craning my neck trying to follow the hunt, और मैं अपनी गर्दन को घुमा रहा था। क्रेनिंग का मतलब क्या है? मूविंग। हम क्या कहेंगे इसे? मूविंग। मैं अपनी गर्दन को घुमा रहा था। ट्राइंग टू फॉलो, देखने के लिए, the Hunt, मिज की जो खोज जारी थी उसे देखने के लिए मैंने अपनी गर्दन घुमाई। वेन, तभी, suddenly I heard from my feet a distressed chitter of recognition, तभी अचानक मैंने सुना अपने पाँव के पास एक निराश घबराया हुआ पहचानने की आवाज़। ठीक है, चिटर ऑफ रिकॉग्निशन हम क्या कह सकते हैं? पहचानने की आवाज़, क्योंकि वो एक जानवर था जो चींची करता था, इसलिए यहाँ पर चिटर है। एंड और welcome, और स्वागत का भी। एंड और Miz bounded on to my knee,
मेज़ मेरे घुटने पर कूद कर चढ़ गया।
and began to nuzzle my face and my neck, और वो मेरे चेहरे और मेरे गर्दन पर वो नज़लिंग करने लगा, यानी वो अपने नाक से मेरे चेहरे मेरे गर्दन को रगड़ने लगा। ठीक है, नज़ल का मतलब यहाँ पर दिया हुआ है to rub gently with nose, नाक से रगड़ना। ठीक, यानी दुलार करना, प्रेम करना, पहचानने का संकेत देना, स्वागत का संकेत देना। ठीक, चलिए देखते हैं आगे क्या है। यह है पार्ट फोर, इस क्योंकि ये स्टोरी चार पार्ट में है तो ये चार पार्ट फोर है। आफ्टर एन इवेंटफुल जर्नी, घटनाओं से भरी यात्रा के बाद। इवेंटफुल का मतलब क्या है? जो बहुत ही रोचक हो, घटनाओं से भरी हो। Maxwell and his otter reach London, Maxwell और उनका ऑटर लंदन पहुंच गए। Where he has a flat, जहां पर उनका फ्लैट था। Miz and I remain in London for nearly a month, मैं और मिज लगभग एक महीने तक लंदन में रहे। He would play for hours, वो घंटों तक खेलता। With a selection of toys, चुने गए खिलौनों से। पिंग पोंग बॉल्स, जैसे कि पिंग पोंग बॉल्स, मार्बल्स, कंचे, रबर फ्रूट, रबर के बने फल, and a terrapin shell, और एक कछुए की खोल, that I had brought back, जिसे मैंने वापस लाया था, फ्रॉम his native marshes, उसके मूल दलदल से, यानी जहाँ वो दलदली स्थान पे रहता था, जो उसका नेटिव प्लेस था, वहाँ से मैं इसे लाया था। यहाँ पर देखिए टेरपिन शेल का मतलब the shell of small turtle found in North America, North America में पाए जाने वाले छोटे टर्टल जो होते हैं उनकी खोल, ठीक। With the ping pong ball, ping pong ball से he invented a game of his own, उसने अपने आप में ही एक गेम, एक खेल ईजाद कर लिया था, खोज लिया था, which could keep him engrossed for up to half an hour at a time, जो एक बार में उसे कम से कम आधे घंटे तक लीन रखता था। एनग्रोस्ड का मतलब क्या है? लीन, खोया हुआ, यहाँ पर उसकी मीनिंग दी है कंप्लीटली इंटरेस्टेड इन, जिसमें वो बहुत ज़्यादा रुचि लेता था। A suitcase that I had taken to Iraq, वो सूटकेस जिसे मैं इराक ले गया था, हैड बिकम डैमेज्ड, वो खराब हो गया था। ऑन the journey home, घर वापस आने की यात्रा में वो खराब हो गया था। सो that the lid, इसलिए उसका जो ढक्कन था, उसका जो कवर था, when closed, जब बंद कर दिया जाए, रिमेन एट अ स्लोप, वो स्लोप पर रहता था, from one end to the other, दूसरे कोने तक, यानी जो उनका सूटकेस था उसे बंद करें तो थोड़ा सा स्लोप जैसा करता था, ठीक इस तरह से रहता था, एक जगह पर फूला हुआ, एक जगह पचका हुआ। मिस डिस्कवर्ड that, miss को ये पता चला कि if he placed the ball on the high end, अगर वो हाई एंड पर बॉल रख दे, it would run down the length of his suitcase, फिर ये यहाँ पर चलते हुए ये बॉल यहाँ तक आ जाएगी, ठीक, पूरी लेंथ कवर करके वहाँ तक आ जाएगी, ठीक। He would dash around to the other end, वो तेज़ी से दूसरे कोने पर जाता, ठीक है। डैश का मतलब क्या है? मूव क्विकली, तेज़ी से जाता। टू एम्बुश, घात लगाने के लिए, it's arrival, उसके आने के, उसके आने के लिए जब बॉल नीचे आएगी उसके लिए वो घात लगाकर दूसरे कोने पर चला जाता। हाइड फ्रॉम it, वो इससे छिप जाता। क्राउचिंग, दुपक करके। टू स्प्रिंग अप, तेज़ी से आने के लिए। And take it by surprise, और इसे वो सरप्राइज में तेज़ी से जल्दी से लेने के लिए। ग्रैब it, इसे ले लेता। And trot off with it to the high end once more, फिर इसे वो ट्रॉट करता हुआ ऊपर चढ़ जाता, यानी फिर वो यहाँ पर आ जाता इसको, इस बॉल को फिर से यहाँ पर रखने के लिए, ठीक।
आउटसाइड the house, घर के बाहर, आई एक्सरसाइज्ड हिम, मैं उसकी एक्सरसाइज कराता, ऑन अ लीड, लीड पर, यानी मैं उसे पट्टा जो बांधे रहता उसको लेकर बाहर में जाता और उसकी एक्सरसाइज कराता। Precisely as if he had been a dog, मान लीजिए कि जैसा वो एक डॉग हो, एक कुत्ता हो। Midge quickly developed certain compulsive habits on these walks. Midge ने जल्द ही कुछ ऐसी मजबूर कर देने वाली आदतें उसने विकसित कर ली अपने इस वॉक पर। अपने जब वो बाहर निकलता था उस वॉक पर निकलते निकलते उसने कुछ कंपल्सिव हैबिट्स, ऐसी आदतें जिसे छोड़ना बहुत मुश्किल हो, ठीक है, जिन पर नियंत्रण रखना बहुत मुश्किल हो। यहाँ पर उसकी मीनिंग दी हुई है, हैबिट्स इम्पॉसिबल टू कंट्रोल, ऐसी आदतें जिस पर नियंत्रण ना हो, वो उसने डेवलप कर ली थी। In the London streets, London के गलियों में, सड़कों पर। Like the rituals of children, जैसा कि बच्चों के जो रिचुअल्स होते हैं, उनके जो क्रियाकलाप होते हैं, who on their way, जैसा वो अपने रास्ते में लौटते वक्त, to and from the school, जाते वक्त और स्कूल से आते वक्त, must place their feet squarely on the centre of each paving block, जो भी पेविंग ब्लॉक होते हैं उसके स्क्वायर के सेंटर पे वो अपने पाँव रखते हैं, जैसा सड़कों पर ऐसा स्क्वायर बना रहता है, ठीक है, ऐसे तो उस पर वो अपने पाँव को रखते हुए जाते हैं, बच्चे जैसे जाते हैं। उसी तरह इसने भी आदतें अपनी डेवलप कर ली थी। Must touch every seventh upright of the iron railings, कि हर एक रेलिंग्स को जो सीधे खड़ी है, सातवीं आठवीं जो है उसे वो छूते हुए जाएंगे। और to pass the outside of every second lamp post, और वो जो दूसरा हर लैंप पड़ेगा वो उसके बाहर से निकलेगा। जैसे मान लीजिए ये लैंप पोल है, ठीक है, तो ऐसे जाएगा, फिर ऐसे जाएगा, ठीक, तीसरे में ऐसे, इस तरह से वो जाएगा। ऑपोजिट टू my flat, मेरे फ्लैट के सामने, was a single storied primary school, एक महले का प्राइमरी स्कूल था। अलोंग हुज फ्रंटेज, जिसके सामने, ran a low wall some of two feet high, एक दीवार थी जिसकी ऊंचाई मुश्किल से दो फीट थी, ठीक। ऑन his way home, जब वो घर वापस आता, but never on his way out, लेकिन वो कभी ऐसा नहीं करता था जब वो बाहर जा रहा होता था तब, हमेशा वो ऐसा करता था जब वो लौट रहा होता था तब। Midge would Tug me to this wall, वो मुझे इस वॉल के पास लाता खींचता हुआ। जंप ऑन टू it, वो इस पर कूद जाता। And gallop the full length of its thirty yards, और वो दौड़ता हुआ जो थर्टी यार्ड की उसका ग्राउंड था उसे वो कवर करता। गैलप का मतलब क्या है? रन वेरी फास्ट, बहुत तेज़ी से दौड़ता हुआ। To hopeless distraction both of pupils and of staff with it. सारे जो वहाँ पर बैठे हुए स्टूडेंट्स थे, पीपल्स थे, स्टूडेंट्स थे और जो स्टाफ था वहाँ बैठा हुआ, वो सब सबको वो निराश करता, घबराता हुआ, सबका ध्यान बहकाता हुआ वो ऐसा करके भाग आता था। ठीक है, यहाँ पर देखिए डिस्ट्रैक्शन का मतलब क्या है? Something that takes away one's attention from what one is doing. जो वो लोग कर रहे हैं उसके ध्यान को वो भंग कर देता था ऐसा करके। चलिए आगे देखते हैं। It is not, ऐसा नहीं है, I suppose, मैं समझता हूँ, इन एनी वे स्ट्रेंज, किसी भी तरह से अजीब, मुझे लगता है कि ये किसी भी तरह से अजीब नहीं है, दैट की the average Londoner, जो औसत, जो सामान्य लंदन के रहने वाले लोग हैं, should not recognise an otter, कि वो ऑटर को पहचान नहीं पाएंगे। ठीक है, ऑटर को ना पहचान सकें। रिकॉग्नाइज का मतलब क्या है? पहचानना। बट लेकिन the variety of guesses, लेकिन जो अलग अलग अंदाजे लगाए गए, अलग अलग अनुमान लगाया गया, as to what kind of animal this might be, कि ये किस तरह का जानवर हो सकता है, came as a surprise to me, ये मुझे काफ़ी आश्चर्यचकित करने वाला लगा। Otters belong to a comparatively small group of animals. Otter जो हैं वो तुलनात्मक रूप से, यानी अगर उनकी तुलना की जाए दूसरे जानवरों से, तो वो छोटे समूह वाले जानवर होते हैं। कॉल्ड मस्टिलीन्स, उन्हें मस्टिलीन्स कहते हैं। इनका जो वर्ग है वो मस्टिलीन्स का है। शेयर्ड बाय the badger, जिसमें बैजर आते हैं, मंगूस आते हैं, विसल आते हैं, स्टोट, मिंक और दूसरे तरह के जानवर इस कैटेगरी में, इस ग्रुप में आते हैं। I faced a continuous barrage of conjectural questions, मैंने लगातार गेस किए जाने वाले सवालों का सामना किया। That spread all the mustelines, जो हर तरह के मस्टिलीन्स के बारे में था, बट the otter, otter को छोड़ के, ऑटर के सिवा सारे तरह के सवाल जो मस्टिलीन्स के थे लोगों ने मुझसे पूछे। यानी लोगों ने ऐसा कहा कि बैजर हो सकता है, मंगूस हो सकता है, वीजल हो सकता है, स्टोट, मिंक हो सकता है, सिर्फ ऑटर को छोड़ करके उन्होंने सब तरह के मस्टिलीन्स का नाम लिया।
More random guesses hit on a baby seal, जो और ज़्यादा गेस करने वाले सवाल थे उनमें से एक था कि ये एक सील का बच्चा हो सकता है, एन स्क्वायरल या फिर एक गिलहरी हो सकती है। Is that a walrus, क्या ये वॉलरस है? मिस्टर मिस्टर क्या ये वॉलरस है? वॉलरस का भी मतलब उदविला होता है हिंदी में, ये थोड़ा बड़ा जानवर होता है ऑटर के मुकाबले, ठीक। रिड्यूस्ड मी टू गिगल्स, इसने मुझे दांत दिखाने पर मजबूर कर दिया, यानी मुझे खिसियाने पर मजबूर कर दिया इस सवाल ने। And outside a dog show, dog show के बाहर I heard a hippo, मुझे सुनाई दिया कि ये हिप्पो है। अ बीवर, ये बीवर है। अ बियर कब, ये भालू का बच्चा है। अ लेपर्ड, ये लेपर्ड है, ये तेंदुआ है। One apparently that had changed its spots, ये ज़रूर इसने अपने स्पॉट्स को बदल लिए हैं, छिपा लिए हैं, ये ज़रूर लेपर्ड भी हो सकता है। एंड अ ब्रोंटोसर, हो सकता है कि ये ब्रोंटोसर भी हो। ब्रोंटोसर जो डायनासोर टाइप के होते थे वो। Midge was anything but an otter, Midge otter के सिवा सब कुछ था। मिज ऑटर के सिवा सब कुछ था, यानी उसे हर एक नाम से पुकारा गया, हर तरह का गेस लगाया गया, सिर्फ ऑटर को छोड़ करके कि वो सिर्फ ऑटर नहीं था और वो सब कुछ था। लोगों ने सब कुछ कह डाला, सिर्फ उसे ऑटर नहीं कहा। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। बट लेकिन the question for which, लेकिन वो सवाल जिसके लिए I awarded the highest score, जिस पर मैंने सबसे ज़्यादा मार्क्स दिए, सबसे ज़्यादा मैंने स्कोर दिया, केम फ्रॉम अ लेबरर, एक मजदूर से आया, digging a hole in the street, जो गली में गड्ढा कर रहा था। I was still far from him, मैं अब भी उससे काफ़ी दूर था। When he laid down his tool, जब उसने अपना साजो सामान रख दिया। Put his hands on his hips, उसने अपने हिप्स पर अपने हाथ रखे। एंड बिगन टू स्टेयर, और वो घूरने लगा। एज I Drew nearer, जैसे जैसे मैं उसके करीब पहुंचता गया, I saw his expression of surprise, मैंने उसके आश्चर्य के एक्सप्रेशंस को देखा, आश्चर्य के भावों को देखा। एंड और एफ्रंट, और वो किस तरह से एफ्रंट था, थोड़ा सा गुस्से में था, थोड़ा सा अनिश्चितता की स्थिति में था, उसे मैंने देखा।
एज दो यद्यपि he would have me know that, यद्यपि वो मुझे बताना चाह रहा हो कि he was not one upon whom to play jokes, कि ये उनमें से नहीं है कि तुम उससे मजाक कर सको। उसके हाव भाव से ऐसा लग रहा था कि वो बताना चाह रहा है मुझे कि मैं उनमें से नहीं हूँ जिसके साथ तुम मजाक कर सकते हो। I came abreast of him, मैं उसके बिल्कुल बराबर में आ गया। ही स्पैट, उसने थूका, ठीक है। स्पैट किसका, स्पैट का मतलब क्या है? ये स्पिट का सेकेंड फॉर्म, स्पिट का मतलब होता है थूकना, ठीक। तो इसी तरह ये स्पैट, उसने थूका, क्लियर्ड, घूरने लगा, एंड then ग्रॉल्ड आउट, और तभी उसने गुर्राते हुए पूछा, here mister, इधर ध्यान दो mister, what is that suppose to be, आपको क्या लगता है कि ये क्या हो सकता है, उसने इस तरह से पूछा। तो इस बात पर उन्हें बहुत अजीब लगा कि इस आदमी को ऐसा लग रहा है कि मैं इस जानवर को नहीं जानता हूँ, इसलिए उसने मुझसे ऐसा कहा कि what is that suppose to be, कि आपको क्या लगता है कि ये किस तरह का जानवर हो सकता है, ठीक। तो इस तरह से हमने देखा कि ये जो चैप्टर नंबर एट था आपका ऑटर the Mijbil, वो भी समाप्त हुआ। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, आप भी किसी को बताना पढ़ाना चाहते हैं तो शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन भी ज़रूर दबाइएगा। आपके सब्सक्राइब करने से आपको मिलेगी और अच्छी क्वालिटी की वीडियो और हमें मिलेगा हौसला। Thank you.